को व्याख्यायित किया। Wheel of history नाम के तीन lecture किए, wheel of history नाम के नहीं, history पर तीन lecture किए जो छपे, जिसने वैचारिक दुनिया में तहलका मचाया कि लो ये Hindustan के चिंतक ने, विचारक ने Karl Marx के history के analysis को बदल दिया है, उसके आगे बढ़ गया है, और वो भी भारतीय प्रसंग में। Bharat में समाजवाद या साम्यवाद या जो भी है वो हमेशा नकल में आया है, Europe की नकल में, जैसा रूस में है। ये तो सुना था कि prompting होती है, लेकिन बोलने के बाद prompting मैं पहली बार सुन रहा हूं। ये reverse prompting है। तो जब Karl Marx के ऐतिहासिक इतिहास के सिद्धांत को reverse किया तो इन्होंने सोचा कि हम ये हमारी बात को भी थोड़ा reverse करें। एक बार संसद में, तब Lohia ji बहुत खिलाफ थे कि Nehru ji बहुत फालतू खर्चा करते हैं, खुद नहीं, फालतू खर्चा करते हैं प्रधानमंत्री पद पर। तो उन्होंने हिसाब लगाया कि कितना खर्चा होता है प्रधानमंत्री के ऊपर, तो हिसाब लगा पच्चीस हजार रुपया रोज। आज का हिसाब बताऊंगा तो आप, आज का हिसाब भी है लोगों के पास, वो पच्चीस हजार नहीं है, वो बहुत ज्यादा है। लेकिन आज का हिसाब विपक्षी दल भी पेश नहीं करते हैं, ये नहीं कहते कि भाई प्रधानमंत्री पे इतना खर्च क्यों हो रहा है। तो उन्होंने, Lohia ने संसद में एक दिन भाषण दिया कि प्रधानमंत्री पर पच्चीस हजार रुपये रोज का खर्चा है, लेकिन Bharat के गरीब आदमी की आमदनी कितनी है। तो आमदनी का हिसाब लगाया और संसद में एक ऐतिहासिक भाषण हुआ, शोर शराबे का नहीं, गुलगपाड़े का नहीं, तथ्यपूर्ण, तीन आना प्रतिदिन गरीब आदमी की आमदनी। ये भाषण है उन्नीस सौ चौसठ का, correct. उन्नीस सौ चौसठ में Bharat के गरीब आदमी की आमदनी तीन आना प्रतिदिन और Bharat के प्रधानमंत्री का खर्च पच्चीस हजार। आज आमदनी तुलनात्मक रूप से अगर रुपयों में गिनेंगे तो बड़ी है, वैसे तो प्रधानमंत्री का खर्चा भी बड़ा है, लेकिन इन दोनों का जो अंतर है तीन आने और पच्चीस हजार का, वो अंतर आज बहुत चौड़ा हो गया है। तो Nehru ji ने कहा कि नहीं, planning commission कहता है कि सत्रह आना, ऐसे कुछ बोला, पंद्रह आना है। Planning commission ने, सरकार ने माना कि पंद्रह आना प्रतिदिन गरीब की आमदनी है। Lohia ने कहा कि आप गलत अर्थशास्त्रियों से घिरे हुए हो, आपकी जानकारी सही नहीं है, आप बाद में बहुत पछताओगे।
तो मंत्री ने कहा, दोबारा हिसाब लगाया, planning commission, उस समय Ashok Mehta होते थे शायद, वो वो भी बड़े अर्थशास्त्री थे, वो भी Samajwadi नेता थे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये गलत है, हम गलत कह गए, पंद्रह आना नहीं है, सात आना है। तो Lohia ने कहा कि अभी मैं और बोलूंगा और समझाऊंगा तो आप तीन आने पे मान जाएंगे। तीन आना प्रतिदिन। आप उस भाषण को कभी पढ़ें जो Lok Sabha में हुआ है। हाँ, ये आप लोग, आप बहुत से बच्चे होंगे जिनको आना भी नहीं मालूम। सोलह आने माने एक रुपया, चवन्नी, अठन्नी, दुवन्नी, इकन्नी, ये आपने सुनी नहीं होगी। तब तो सिक्के में एक छेद आता था, देखें कभी पुराने सिक्के। वो बाद में ये रुपया पैसा हुआ, मतलब रुपया तो पहले भी था, पैसा तो पहले भी था। एक रुपए में सोलह सोलह आना, तो उस लिहाज से आप हिसाब लगा लो। वो जो भाषण आप सुनोगे तो आप कहोगे कि क्या संसद में ऐसे भाषण भी हो सकते थे, और किसी ने टोका नहीं। सब जानते थे कि बात सच हो रही है, हल्ला करके दबाया नहीं, उसको speaker ने बाहर नहीं निकाल दिया। मैं इसलिए आपके सामने ये सब चीजें impromptu के जैसा मैं बोलता हूं, impromptu ही बोल रहा हूं, इसलिए कह रहा हूं कि Bharat बदल तो रहा है, लेकिन इस Bharat के चलने के, इसकी जो चाल है वो हमको लग रहा है कि आगे बढ़ रहे हैं, असल में Hindustan के पांव उल्टे हो गए हैं, तो हम पीछे जा रहे हैं। और सिर्फ इसी में पीछे नहीं जा रहे हैं, बहुत सी चीजों में। क्या कभी इस university में चर्चा हो सकती है या हुई, या आपने सोचा कि हम करें कि आज भी वो कौन अठारह crore लोग हैं इस देश में जो गरीबी रेखा के नीचे हैं और उनके जीवन का स्तर क्या है, क्या वो खाते पीते हैं, कैसे रहते हैं, उनकी बीमारियों का इलाज कौन करता है, कितना उन पर कर्जा है। अठारह crore, एक देश की आबादी है अठारह crore. ये सरकारी आंकड़ा है। सरकारी आंकड़े अक्सर झूठे होते हैं, बढ़ा चढ़ा के किए जाते हैं, उनमें सच्चाई का अंश बहुत कम होता है, चाहे जिसकी सरकार हो।
ये अठारह crore सच नहीं है, ये सच करीब करीब तीस पैंतीस crore के बीच में है। यानी आज भी हमारी बीस प्रतिशत से ज्यादा आबादी जो कई देशों को के बराबर है, वो घोर गरीबी में मर रही है। क्या इस university में या संसद में या विधानसभाओं में कला पर, sculptures पर चर्चा होती है? हो सकती है, थोड़ी बहुत अपने यहीं होती है जो थोड़ी बहुत होती है, बाकी जगह नहीं हो सकती है। कौन सी वो समय आएगा जब संसद में शिक्षा नीति पर दस दिन चर्चा हो? ये तो mother of problems है, mother of industry है। शिक्षा पे चर्चा होने का प्रश्न ही नहीं उठता है। हम सारा दिन शमशान, कब्रिस्तान, मुसलमान, Hindu, ईसाई, इन्हीं मंदिर, मस्जिद, इन्हीं बातों में ये पूरा इतना Virat और महान देश इन बातों में फंस के रह गया है। और जो मुख्य बातें हैं, जो मूल बात होनी चाहिए इस राष्ट्र को महान बनाने की, कि इसके बच्चे, इसके युवा कैसे आगे बढ़ें, उनकी काबिलियत, कौशल कैसे आगे बढ़े, इस पर कभी सरकारों को चिंता नहीं होती है। इसलिए भी ये हमारा प्रयास था कि Lohia के बहाने ही सही, सिर्फ इस बहाने ही सही कि Lohia हम लोग पुराना जवानी में दीवानापन था, पागलपन था, उन तमाम हजारों नौजवानों की तरह जो Lohia के पीछे पागल रहते थे, सपने देखते रहते थे दिन भर। ये जो बैठे हैं professor Jain और मैं Delhi university में, इन्हीं इसी मौसम में कड़ाके की ठंड में सुबह रात को बारह बजे रंग, बाल्टी में रंग लगाया, बनाया, brush लिया और brush लेके कड़कती ठंड में university की दीवारों पर Lohia के नारे लिखते थे। उनमें से एक नारा यहाँ कहना जरूरी है, क्योंकि विश्वविद्यालयों में इन विषयों पर चर्चा नहीं होगी तो ये देश रसातल में जाने वाला है। एक नारा था, Bharat की आदर्श नारी Savitri नहीं Draupadi है, Lohia. अब आप थोड़ा दिमाग ठनकेगा कि ये कैसी गंदी बात बोली।
ये क्या कहना है कि Draupadi आदर्श नारी है और Savitri नहीं है? तो जब आपका दिमाग ठनके और बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाए तो थोड़ा Mahabharat में जाके Draupadi के गुण को देखना और Savitri का गुण क्या है उसको भी जानना। तो Savitri का एक ही गुण निकलेगा कि वो पतिव्रता थी। और Bharat में पति पतिव्रता का मतलब ये नहीं है कि मानसिक रूप से और हर रूप से आप पति के प्रति समर्पित रहो, यही मतलब नहीं है। यहां ये कहना बहुत जरूरी है और देश में इस पर बहस होनी चाहिए कि ये देश यौन शुचिता को मानने वाला देश है। यानी इस देश के बीच में ही पीछे जाने का, इस देश के आत्मा में ही पीछे जाने का बीज छुपा हुआ है। दो चीजें हैं, जात और यौन शुचिता। अब जब स्त्री के बारे में बात करेंगे, लड़की के बारे में, औरत के बारे में, तो यहां का मर्द दिमाग घुमा फिरा के एक चीज पे आता है, शरीर पर और शरीर के भी एक हिस्से पर। ये ये विकृति है, ये रोग है। और ये विकृति और रोग जब तक खत्म नहीं होगा, Bharat में लड़कियां औरतें सुरक्षित कैसे होंगी? इसको कौन तोड़े? इसको challenge कौन करे इस situation को? बाबा लोग करेंगे, मौलाना करेंगे, पादरी करेंगे, जो इसमें involve हैं वो करेंगे, संसद करेगी, कौन करेगा इसको? इस परिस्थिति को एक ही व्यक्ति चुनौती दे सकता है, व्यक्ति यानी person नहीं, आप लोग, नौजवान लोग। और नौजवानों में चर्चा और बहस होना बहुत जरूरी है। आप लोग पढ़ते लिखते नहीं हो, किताब पढ़ते हो अपनी फाल वो जो course वाली है, course की किताब में जो है सो है, लेकिन Draupadi जैसे चरित्र को आप नहीं जानते जो Mahabharat की नायिका है। पूरे Mahabharat में Krishna और Draupadi, Draupadi का दूसरा नाम क्या था? Krishna. बहुत से नाम है, एक नाम है Krishna. Krishna और Krishna का आख्यान है Mahabharat. और जब Krishna और Krishna का आख्यान Mahabharat है तो आप नायिका को नहीं जानोगे क्या है। अकेली औरत है भारतीय इतिहास में जिसने भरी सभा में Bhishma Pitamah को साफ साफ कहा कि बड़े बनते हो, और उसी समय नहीं कहा जब उसका चीरहरण कर रहे थे, उस समय भी कहा जब Bhishma Pitamah राजनीति सिखा रहे थे पांडवों और कौरवों दोनों को मरते वक्त।
तो अकेली Draupadi थी जो जोर से हंस पड़ी। तो लोगों ने देखा कि क्यों Draupadi क्यों हंसी, तो कई लोग गुस्से हो गए। Arjun खुद उसकी तरफ भागा। Krishna ने कहा कि सुनो, चुपचाप बैठ जाओ, वो जो हंसी है ना, उसकी हंसी में रहस्य है और वो ठीक हंस रही है, क्योंकि ये कहां गए थे Bhishma Pitamah जब इनकी पुत्र वधू Draupadi का चीरहरण हो रहा था और वो साफ साफ सबसे बात कर रही थी, सभा में तर्क कर रही थी और उसके तर्कों का कोई जवाब नहीं था, इधर उधर लोग देख रहे थे, इसलिए ठीक बोल रही है Draupadi. पूरे भारतीय इतिहास में सभा में चुनौती देने का तर्क के आधार पर अकेली Draupadi है। और हम समझते हैं Draupadi माने पांच पति रखना। ऐसी भी बहुत सी पुस्तकें हैं जिसमें लिखा है कि ता उम्र Draupadi का कौमार्य अखंड रहा, पूरी जिंदगी, ऐसे भी आख्यान है। लेकिन अगर हम कहानी पर ही जाएं तो भाई देश देश में, इस Bharat में कहानियों का इतना भंडार है। नौ सौ तो रामायणें लिखी गई हैं कम से कम। आप एक आधी पढ़ लो, Valmiki पढ़ लो, Ramcharitmanas तो हर घर में है। कृत विधि सृजी नारी जग माही, पराधीन सपने सुख नाही। किसके लिए कहा है? औरत के लिए। इस औरत इतनी पराधीन रही है, इसको कभी सुख नहीं है। अकेला Lohia था जिसने नर नारी के प्रश्न को मुझसे ज्यादा क्रांतिकारी तरीके से, मैं तो उन्हीं की बात को दोहरा रहा हूं, उसने कहा और कहा, और ऐसे नहीं कहता था चुपके से, भरी सभा में कहता था, सबके सामने कहता था, और युवा उसके प्रति आकर्षित होते थे कि ठीक बोल रहा है। उस समय के सारे चित्रकार, Reddy साहब से कल रात को बात हो रही थी, उस समय Hussain चित्रकारी करते थे। Hussain मिलने आए doctor Lohia से, तो doctor ने कहा, Hussain ये तुम क्या अमीरों के घरों में उल्टे लटके रहते हो, उल्टे लटके रहते हो, माने पता ही नहीं चलता कि चित्र सीधा है कि उल्टा है। तुम ऐसा कुछ करो कि इतिहास में नाम हो। उसने कहा doctor साहब बताएं क्या करना है। तुम ऐसा करो, Ramayan और Mahabharat पर चित्र बनाओ। इस Bharat में, इसी Bharat में अकेला चित्रकार है Hussain, जिसने पूरी series बनाई Ramayan पर। और Lohia ने कहा कि आज से ये Husaini Ramayan कहलाएगी।
आज से ये Husaini Ramayan कहलाएगी। और वो Husaini Ramayan हम जानते नहीं। हम कौन सी Ramayan जानते हैं? हम असल में कुछ नहीं, हम बहुत इस देश की दुर्गति के लिए हम जिम्मेदार हैं। जिस देश में विचार नहीं होगा ना, वो चलने वाला नहीं है। इस देश में विचार खत्म हो रहा है, विचार की गंभीरता खत्म हो रही है, उसकी व्यापकता खत्म हो रही है, उसका औदार्य खत्म हो रहा है, उसकी जो पहुंच है वो खत्म हो रही है। ऐसे समय में हमें जो दो तीन चार लोग नाम याद आते हैं उनमें से एक Lohia है। इसलिए नहीं कि हम Lohia के भगत हैं, हम Lohia की आलोचना भी सुनने को तैयार हैं और करते भी हैं, लेकिन इसलिए Gandhi याद आते हैं, इसलिए Lohia याद आते हैं। अगर इस देश को सर्वगुण संपन्न नहीं तो कम से कम रहने लायक अगली पीढ़ियों को बनाना है तो हमें अपने ऐसे पूर्वजों को जानना चाहिए। पता नहीं कैसे गला ठीक हो गया, मैं सोच रहा था मुश्किल से दो तीन minute बोलूंगा। तो आज का जो दिन है, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं justice Reddy साहब का और professor Jain का, जो इस अवसर पर आए, क्योंकि मुख्य रूप से तो आज हमें justice Reddy का ही व्याख्यान सुनना है। आप सबका स्वागत, आप सबका स्वागत। और इसमें मैं V C साहब से कहूँगा, registrar साहब से, कि कई जो बहुत महत्वपूर्ण भाषण हैं, Ram Krishna और Shiv, यौन और जाति के कटघरे, इस तरह से Jayant जी कुछ चार पांच बहुत ज़रूरी भाषण हैं जो सबको पढ़ना चाहिए। कम से कम वो छपवा के, वो translate भी हो गए हैं, तो Hindi अंग्रेजी का एक translation, एक छोटी सी पुस्तक बनाओ आप और university की तरफ से सबको बांट दो। तो कभी कभी जब ये internet देखते देखते थक जाएंगे, जब ये internet देखते देखते थक जाएंगे तो कभी एक आध पन्ना पढ़ लेंगे तो कुछ आ जाएगी अकल में बात। ये ज़रूरी है, क्योंकि वरना ये कोशिश करने वाले नहीं है कि ढूंढ के किताब कहीं से ले आए। हालांकि शायद net पे तो होगी, Amazon पे तो available होगी होगी। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इनकी दृष्टि बदल जाएगी। आपसे मैं घटिया ही था हर sense में, लेकिन मेरी दृष्टि बदली हुई है। क्यों? कि आप पढ़ो ना, आप जैसे Ram के ऊपर उनका भाषण है Lohia का, तो हम लोग Ram को तरह तरह से देखते हैं, आप लोग देखते हो, सब लोग देखते हैं। Lohia कैसे देखते हैं? बहुत सारी बातों के साथ साथ वो कहने लगते हैं Ram की यात्रा, जीवन यात्रा उत्तर से शुरू होकर दक्षिण खत्म हो रही है।
तो उन्होंने Bharat को एक सूत्र में पिरोया, उत्तर से दक्षिण तक यात्रा करके, जब वो जीतने गए Lanka. ऐसे किसी ने सोचा आज तक? फिर कहते हैं Krishna जन्मे Mathura में थे, Dwarka के, शादी करने Rukmini कहाँ गए? अरे नहीं भाई, ऐसा मत कहो, कहाँ गए? Manipur. तो कहना Dwarka से Manipur यानी पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूरब। कहना Bharat के दो नायकों ने अपनी जीवन यात्रा से इस राष्ट्र को एक किया है, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण। मैं आपको सिर्फ एक सूत्र दे रहा हूं, और जब आप पढ़ोगे तो उसमें Shiv का जो वर्णन है, क्योंकि Shiv तो Shiv से बड़ा प्रेमी कोई नहीं हुआ, और Shiv से बड़ा कोई औघड़ नहीं, और जितने व्यवस्थित मर्यादित Ram उससे ज्यादा उलट Shiv. अब वो हुए कि नहीं हुए, सचमुच थे कि नहीं थे, इससे मतलब नहीं है। आखिरकार हर घर में Shiv जाना जाता है, Ramakrishna Shiv जाने जाते हैं। Shiv ऐसे थे जिनका प्रेम और रति युगों तक चलती है, उनके उनकी प्रेम और रति युगों तक चल रही है। जिस सबसे बड़े देवता Mahadev, जिस देश के Mahadev के का प्रेम आलाप, प्रेम आख्यान अपनी प्रेयसी से युगों तक चलता है, वो देश प्रेम ही नहीं कर रहा है, बलात्कार कर रहा है। तो दृष्टि बदलेगी आपकी और आप बहुत कुछ उससे सीखेंगे। धन्यवाद।
Thank you, sir. May I now request Shri Jayant Tomar to kindly introduce life and thoughts of Doctor Ram Manohar Lohia.
धन्यवाद। मुझे <clears throat> doctor Ram Manohar Lohia के राजनीतिक दर्शन को आप सबके सामने संक्षेप में प्रस्तुत करने के लिए निर्देशित किया गया है। सन उन्नीस सौ चौहत्तर की गर्मियों में लोकनायक Jayaprakash Narayan ने पत्रकारों से बातचीत में कहा था कि उनकी संपूर्ण क्रांति वही है जो doctor Ram Manohar Lohia की सप्त क्रांति है। छब्बीस जून उन्नीस सौ बासठ को Nainital में दिए गए भाषण में सप्त क्रांति का सिद्धांत देश की जनता के सामने Lohia जी ने रखा। इस भाषण में doctor Lohia ने उन सात बिंदुओं की चर्चा की है जो समूची दुनिया के जो समूची दुनिया के बड़े बदलाव के लिए अपरिहार्य हैं।
इनमें आर्थिक समानता, सामाजिक समानता, राजनीतिक समानता, रंग भेद की समाप्ति, लिंग भेद की समाप्ति, निरस्त्रीकरण और विश्व संसद है। अपने इस भाषण के आरंभ में doctor Lohia ने बीसवीं सदी का विश्लेषण करते हुए कहा था कि शायद यह सबसे बेरहम युग है, लेकिन अन्याय के खिलाफ जितना यह युग लड़ रहा है उतना शायद पहले और कोई युग नहीं लड़ा। एक अर्थ में यह सर्वकालिक क्रांति बीज के विचार हैं। उन्नीस सौ बावन की गर्मियों में Pachmarhi में हुए समाजवादियों के सम्मेलन की अध्यक्षता करते हुए doctor Lohia ने कहा था कि मार्क्सवाद में से केवल हिंसा घटा देने से समाजवाद नहीं आता। पूंजीवादी व Samajwadi दोनों व्यवस्था में उत्पादन के साधन समान रहेंगे तो गैर बराबरी समाप्त नहीं होगी। अतिरिक्त मूल्य यानी surplus value का सिद्धांत जितना एक देश के अंदर आर्थिक असमानता की खाई पैदा करता है, उतना ही दो देशों के बीच भी। Doctor Lohia ने अपनी पुस्तक wheel of history में दुनिया के समाजवाद से Bharat के समाजवाद को जातिवाद की उपस्थिति के कारण बिल्कुल भिन्न घोषित करते हुए कहा कि जाति और वर्ग यानी cast एवं class एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। Bharat में किसी व्यक्ति का वर्ग यानी class बदल जाने के बावजूद जातिवाद के ऊंच नीच से मुक्ति नहीं मिलती और समस्या यथावत रहती है। Gwalior में उन्होंने राजघराने की प्रतिनिधि के खिलाफ अंतिम पंक्ति की Sukhu रानी का, को चुनाव मैदान में उतारकर रानी बनाम मेहतरानी का नारा इसी दर्शन के आधार पर बुलंद किया था। Doctor RAM Manohar Lohia धर्म को एक दीर्घकालीन राजनीति व राजनीति को अल्पकालीन धर्म बताते हुए युवाओं को राजनीति में रुचि लेने के लिए प्रेरित करते थे, परंतु निरीश्वरवादी होते हुए भी Ram, Krishna व Shiv जैसे पौराणिक नायकों के प्रति गहरा आदर भाव उनके हृदय में था। Mahabharat की Draupadi को उन्होंने अपने लेखों के जरिए धवल और उज्जवल स्वरूप दिया। Lohia जी ही थे जिन्होंने Chitrakoot में Ramayan मेले की शुरुआत की। Ganga सहित Bharat की सभी नदियों को स्वच्छ, निर्मल व सदा नीरा बनाने की जरूरत doctor Lohia ने सन उन्नीस सौ साठ के दशक की शुरुआत में ही बताई थी। Lohia मानते थे कि अत्याचार इसलिए है कि समर्पण है। जिस दिन लोग अत्याचारी की सविनय अवज्ञा करना सीख जाएंगे, उस दिन अत्याचारी खत्म हो जाएंगे। Asia की राजनीति में निहित चार त्रुटियों को doctor Lohia ने इस प्रकार गिनाया। पहला, धर्म, जाति, वंश और भाषा का राजनीति में साधन के रूप में प्रयोग।
दूसरा, समग्र दृष्टि और विवेकशील आचार विचार का अभाव। तीसरा, कथनी में प्रगतिशीलता और करनी में प्रतिगामी प्रतिक्रियावादी रवैया। और चौथा था यूरोपियों की नकल की महंगी रुचियों तथा आदतों के गुलाम सफेदपोश मध्य वर्ग की राजनीति तथा नौकरशाह पर मजबूत पकड़। Lohia का कहना था कि Asia की जनता का राजनीति से विश्वास इसलिए उठ गया है कि इस राजनीति पर धर्म और वंश के विचारों का गहरा प्रभाव है। साथ ही जिन नेताओं को जनता ने अपनी समस्त श्रद्धा अर्पित की, उन्होंने अपने आचरण से जनता के साथ विश्वासघात किया है। Doctor Lohia ने कहा, एशियाई Samajwadi को स्थानीय परिस्थितियों के अनुरूप विश्वव्यापी विचारों की ऐसी प्रणाली विकसित करनी चाहिए जिसमें राष्ट्रों के बीच और उनके अंदर समता, समूचे विश्व की नागरिकता, विश्व संसद और विश्व सरकार की कल्पना साकार हो। यही प्रणाली संसार से संसार में भूख, गुलामी और युद्ध का अंत कर सकेगी। Doctor Lohia ने व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व के विकास के लिए स्वतंत्रता व समता दोनों को जरूरी बताते हुए कहा कि इनमें से किसी की किसी भी एक की कमी अच्छे परिवेश के निर्माण में बाधक है। हम सब जानते हैं कि doctor Lohia ही थे जिन्होंने कहा था कि जिंदा कौमें पांच साल इंतजार नहीं करती, और उन्होंने कहा था कि लोग मेरी बात सुनेंगे जरूर, लेकिन मेरे मरने के बाद। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं जानता हूं कि आज मेरे पास कुछ नहीं है सिवाय इसके कि इस देश के साधारण लोग इस बात पर विश्वास करते हैं कि मैं उनका अपना आदमी हूं। धन्यवाद।
Thank you, sir. Justice B. Shri, uh, Justice Shri B. Sudarshan Reddy is well known for rendering several landmark judgments upholding the principles of constitution and social justice in the country. His judgments mark a sharp departure from pedantic legalism towards a, towards a trans, transformative constitutionalism. Justice Reddy came under the influence of socialist thinkers, more particularly late Doctor Ram Manohar Lohia, at very early stages in his life. Apart from being one of the most articulate and erudite judges of the Supreme Court, Justice Reddy was also one of those exceptional judges whose judgments are replete with references to works on regularity theory, political science, economics, international trade, and of course, twentieth century classic literature. Justice B. Reddy participated in various international and national conferences and delivered keynote speeches on interconnectivity between law, economic and social sciences. Shri B. Justice Reddy continues to be a serious student of constitutional law and social sciences. Ladies and gentlemen, with all humility, respect, and a passionate anticipation, I request on behalf of the university, the august audience, and the city of Gwalior, respected Justice Shri B. Sudarshan Reddy to kindly enlighten our minds and hearts by delivering Doctor Ram Manohar Lohia Third National Lecture. Please put your hands together and give him a huge round of applause.
अभी सवाल तो ये रह गया कि मैं क्या करूं यहाँ पे। ऐसा भाषण आज सुनने के लिए मिला मुझे। Ramashankar जी का भाषण अभी भी मेरे कानों में गूंज रही है। तो जब सुन रहा था मुझे लगा शायद आज मैं कुछ बात नहीं कर पाऊंगा। तो थोड़ा बहुत जो बच गया था Jayant Tomar साहब ने पूरा कर दिए। तो as well I can seek your leave and say thank you for the invitation. काश तो है कि Hindi में बात कर सकूं आपके सामने, लेकिन थोड़ा दिक्कत है। I know I know I will do that. तो Ramashankar जी ने जो बात कही थी, शायद उसका एक हिस्सा, one part of what he was saying, I try to put it before you with all the humility. A respected uh, President, Professor R K Jain, <coughs> the moving spirit behind this great university and this lecture series, And my good friend, इतना बोलने के लिए काफी सालों से जानने की जरूरत नहीं है। Chancellor of this university, Shri Ramashankar ji, distinguished Vice Chancellor of this university, Professor Doctor Dwivedi, Doctor Singh, the Registrar of the university, distinguished uh, ladies, gentlemen, and more than every anything above, and my dear students. At the outset, I must express my gratitude to the university and its chancellor for giving me this great opportunity to share my thoughts on Doctor Lohia. It is not uncommon for the Lohiaites to get emotional while speaking about Lohia. कहीं कहीं anecdotes, उनकी हंसी मजाक, तो कभी बात karte a little bit emotional. And it always happens to me. I have yet to conquer it. Hopefully, one day I will. With utmost humility that I have accepted this task of delivering this brief speech in memory of Doctor Lohia. It can only be with utmost humility that one could possibly make an approach to one of the makers of modern India. After all, how does one seek to encapsulate the life and the works of a person like Doctor Lohia, who in the course of his life wrote prodigiously, as a young man barely in his twenties, led a protest against the representation of India at the League of Nations in Geneva by Maharaja of Bikaner.
formed the Foreign Affairs Department in the All India Congress Committee, helped lay the foundation of the Congress Socialist Party, was imprisoned and tortured by the British, and in Free India, founded the Socialist Party and indeed the humanistic socialist movement in India. Where does one begin to comprehend the vision, the mind and integrity of a person who throughout his life worked without respite and with only the remit of an unyielding conscience to bridge the rich-poor divide, fought against the horrors of caste and gender inequality, warned us of the dangers of the big machine, not merely as a technological artifact, but as a social machine, and above all, the conditions of endemic inequality that perpetuates oppression of the many by the few, generation after generation, and lead to cycles of violence and repression. Every time I think of Doctor Lohia, I am first reminded of an anecdote about him. Yesterday I was sharing with your Chancellor something that is very pertinent in this day. In one of the elections that he contested post-independence, he was approached by leaders of a particular community asking him to deliver an election speech at a place of worship, assuring him that such an act would get him a lot of votes from that particular community. Doctor Lohia refused, and obviously he lost the election. His refusal was founded on the value that a space for worship, so intimately connected with the inner spiritual core of human existence, could not be used as a space for political propaganda. Fiercely independent and never wavering from a concern for ethical implications of an action and prioritizing the pursuit of good of the broader society within the framework of social justice, Doctor Lohia was indeed forever the top-class scholar, civilized gentleman, liberal, and a person of high moral character. It is widely discussed in many quarters, either openly or in hushed whispers, as to whether India is turning or likely to turn into fascist polity, where the tenets of secularism are set aside, institutions of governance and justice compromised. This again we were discussing yesterday in the evening with your Chancellor.
Of murders of journalists and open threat to so many others who may speak on behalf of the Constitution? One cannot but help asking on recollecting that great man, jinhe naaz hai Hind, par wo kahan hai, kahan hai. Yet I would not suggest that the life of Doctor Lohia be remembered for mere valorization and hagiographic speeches. It is precisely in these unsettled times, when arguments are made that nothing has happened for the past six decades, and there are unthinking claims only now we have a deliverer, that one needs to draw sustenance from the lives and works of great men and women of history. However, the prospects of sustenance can be enhanced only if we can analytically grasp the core principle or principles and apply it to our own times, modifying it and or expanding the concepts in light of new knowledge, institutional experiences, and shocks faced by the democratic polity and the constitutional structure. I will humbly submit that one of the keys to the thought and life of Doctor Lohia is his lifelong struggle against monotonic mind. Of course, everybody agrees that he used that expression in the context of big machine technology, and it then seems logically simple to conceive the political economy suggested by Doctor Lohia as one with Schumacher's small is beautiful, and with search for alternate technologies that enhances rather than eviscerates role of labor in production. That would be a correct conception, but essentially an incomplete conception. After all, Doctor Lohia also argued and fought for the empowerment and capabilities of enhancement of the downtrodden. Can anyone claim that Doctor Lohia, for instance, would have disproved of the use of internet by women folk in a village in India to direct their menfolk to trading centers where they would be able to get higher prices for their milk? Or our youngsters getting access to the entire corpus of human knowledge? In many instances, that comments of Doctor Lohia has been taken to imply a blind anti-science and anti-technology stance on his part, and often misused in the more notorious politics by lesser men of recent times.
I believe that we need a more nuanced and a more detailed appreciation of Doctor Lohia's work to go beyond the trivial and contextual extensions. But prior to identification of their core principles, we must acknowledge the great perspicacity of Doctor Lohia's concern with allowing unguided technological choices and social choices, uninformed with deep ethical concern for equality and human welfare, to destroy prospects of a democratic order and the enslavement of ordinary man. Recently, I was reading an interesting book, The Driver in the Driverless Car. You, you must have read it. How Our Technological Choices Will Create the Future by Vivek Wadhwa and Alex Sachsdev. They posit in much more stark terms with Amartya Sen has been saying for some time now that our long existing technology and the ones that arise, ones that are impending, are more than capable of eliminating many of the ills that have plagued human beings throughout their existence. The issue is of choices we make and what value we choose to undergird our choices. So far, so good. But they present a dystopian alternative that is, that they say is equally possible. In a world of Homo Deus, human as God, beating death, run by artificial intelligence, as posited by Yuval Noah Harari, Vivek Wadhwa say it is equally possible that, I quote, we are capable too now of ushering in a jobless economy, the end of all privacy, invasive medical record keeping, and ever-worsening spiral of economic inequality, conditions that could create an unstable, Orwellian or violent future that might undermine the very technology-driven future that we so eagerly anticipate. And we know that it is possible to inadvertently unwind civilization's progress. Unquote. A dystopian vision such as that one ought to make us wake up in cold sweat. For most of our youngsters, we have not even managed to build educational systems to give them quality primary education. It took the ruling classes in our polity fourteen years to even start thinking of enacting a bill to give sanction of law to what Justice Jeevan Reddy had found to be an essential component of right to life guaranteed in our constitution. That is, our Chancellor was referring again to that aspect in his speech.
The right to free and quality education for our children at least until the age of fourteen. Implementation has been shoddy at best nearly a decade later, with great divides between regions, between rural and urban areas, between upper caste and the lower, lower caste. Increasingly, the talk is about most of the entry-level jobs disappearing in the near future, even in technology fields that our policymakers hoped would lift most of our youngsters out of poverty. We cannot afford to let our demographic dividend to go a-begging, lest it might turn into a demographic curse. The pace with which the slips our nation by only seems to have quickened. With the intensification of inequality, something that Thomas Piketty has brought to the forefront of economic discussion brutally in the past five to ten years, both within nations and across international regions, as a result of a globalized neoliberal order that the social and economic elites across the world have pushed through relentlessly over the past forty years. The prospect of the gaps between the haves and the have-nots may become unbridgeable in any foreseeable future. Take the levels of inequality between nations that emerged as a result of Second Industrial Revolution and colonial exploitation. In the mid twentieth century, scholars and policymakers could intellectually conceive and argue that gaps can be lowered in a few generations and maybe even hundred years or so. But not so now, and inequalities could be unbridgeable. Yuval Noah posits that an increasingly data-driven world, quote, humans agree to give up meaning in exchange for power, unquote. That power could be the ability to create many of the marvels we may breathlessly wish for, including mastery over death. However, the massive price could be its inegalitarian spread, creating a new global elite. Tim Adams summarized this rather brilliantly in one of his recent articles in The Guardian. I quote, "The new longevity and superhuman qualities are likely to be the preserve of techno-super rich, the masters of data universe. Meanwhile, the redundancy of labor, supplanted by efficient machines, will create an enormous useless class without economic or military purpose. Again, if nothing in our approach changes, Harari envisages that Dataism, a universal faith in the power of algorithms, will become sacrosanct. To utopians, this will look a lot like the singularity, an all-knowing, omnipresent data processing system, which is really indistinguishable from ideas of God, to which humans will be constantly connected. To dystopians, it will look like that too, unquote. But we have had intimations of the formation of super elites for some time, have we not? In relentless pursuit of wealth, where greed has been dubbed as to be dubbed to be good, we have created a layer of elite decision makers whose writ runs large in what happens in nations and the globe, and what happens in the lives of billions of human beings, and who disproportionately bears the cost of externalities of this economic monstrosity. A scholar by the name of Manuel Castells called this a network economy. Way back in the year two thousand, he warned that as economic uncertainty grows and inequality intensifies, the socio-psychological disconnect that citizens experience between their belief that their governments and policymakers, in response to electoral compulsions, ought to work assiduously for the welfare, for their welfare versus their impotence in demanding and getting the ear of their democratically elected governments, and could unleash forces that undermine liberal democratic structures and also drive groups of people into more primal identity groups such as fanatical religious groups or cults. It would seem that the political developments over the past few years indicate a steady retreat from the values that we hoped would inform our liberal constitutional democracies. Increasingly, we hear the shrill of voices of unreason from a fragmented world, fragmented nations, and fragmented societies. How did we come to such a pass? And that too, so quickly. What words of wisdom and intellectual insights of people like Doctor Ram Manohar Lohia did we ignore?
I would suggest that we ignored Doctor Lohia's fears of and warnings regarding monotonic logic and mind, its consequences for the society, and especially of the disempowered. It is that, coupled with his dictum, that action without moral reasoning would be like a sentence without a verb, that drove him to be one of the more ardent advocates of civil liberties, articulators of liberal constitutional democracies that seek egalitarian goals, and also be an agent provocateur throughout his life. In his thought and his actions, he was forever guided by the epistemic principles of non-monotonic logic, or rather a group of philosophical framework that encapsulates defeasible inferences, that is to say, where reasoning is expected to lead to tentative conclusion from everyday life, reserving the right to change those inferences in the light of new information. The times that he grew up and lived in, and in which he led a life of civil disobedience, were marked by extreme visceral horrors that were visited upon mankind by imperialism, colonialism, fascism, capitalism, and yes, even Marxist-Leninism. In a certain sense, they were all the products of monotonic logic, a pure deductive schema of conception in which observable phenomenon could be explained from a priori definitions of nature that were posited to hold universally and without exception. The danger of such conception is that every consequence, however horrific, could be rationalized away as being inevitable. Such a mind and logic at the individual and at the level of collectives blinds us to adverse consequences, even impending massive human tragedies, because we have denied the possibility of fallibility of our assumptions and denied the possibility of alternate conceptions. John Gray, a philosopher, points to a fundamental cleavage in liberalism On the one hand, liberalism posits that there is one objective truth which through exercise of rational thought that is both comprehensible and also upon which consensus ought to be arrived at. On the other hand, liberalism also posits the view that toleration of different beliefs, experiences, views, and needs and empathy for those who are deprived or left behind is sine qua non for social stability and indicia that justice prevails and the path to progress. The danger of the former view is that it is easy for us to come to the erroneous belief that the truth we have arrived at is the absolute truth. Consequently, it is easy to conclude that those who do not agree with us are, quote unquote, others. वो तो वो है. The evil, the disorderly elements, the anti-progress Luddites, and the anti-development anti-nationalists, because they don't agree with us. Having conceived the other, other quote unquote, as irrational, it would but be a logical steps to tyranny, elimination of dissent, and the voice, dissenting voices. On the other hand, with the other view also we have problems of argument for the sake of arguments, of every argument being posited as a right argument, and hence denial of possibility of any action. The consequence is immediate. In the din of a million mutinies, the voices of cynical pragmatism, often called realism, ये तो ऐसे ही चलता है. And they call themselves as a realist. नहीं नहीं, ये सब लोग realist nahi hai. This would, they advocate the loot and plunder of disembodied, desocialized and dehumanized individuals for whom the society has become but a market. A market of values, of ideas, liberties and rights. Again, the big machine takes over. The social machine of the elite comprising of, in Doctor Lohia's terms, those who possess at least two of the three attributes, that is, knowledge, wealth, and facility of speech in the language of power. This in turn seeks to create a collective monotonic mind, numb in its ethical value structure, dead to innate human empathy, uncaring of the suffering of fellow human beings, infantile in its demands on the social matrix, and blind to the impending doom of social conflagration.
History is littered with examples of social ordering and ideologies that had promoted and in turn been sustained by such minds. The rise of fascism and the emergence of Nazi Germany are but particular instances and arguably among the more gory ones. The singular aspect of German Nazi regime, we must remember, was that ordinary folks like you and I had turned a blind eye to the rising tide of intolerance and inhumanity. People who otherwise were capable of ordinary courtesies and indeed even great empathy for one another had given into xenophobia, based on the singular belief that nothing overrides the redemption of their national pride and development of the economy that projects their might abroad were to be the overriding goals. Further, they also believed that the path to such a goal was one, and anyone who advocated an alternative vision or path was to be treated as immediately suspect and indeed even to be eliminated. All debate and conceptions of the alternate modes of social organization were completely eliminated. A cultural blindness was created that failed even to pursue the Holocaust, because the people being exterminated were made to be the others, and hence a stumbling block for the unidimensional national goal propagandized by the Nazi Party. Indeed, we must remember that democratic elections brought the Nazis to power, and it was popular support that kept Nazis in power. Democracy by itself, ladies and gentlemen, cannot be the arbiter of truth and always necessarily conducive to promotion of human welfare. Preservation of alternative voices, the ones that question both the goal and the means, are vital for the survival of understanding what is humane and inhumane. Doctor Lohia was a student of human history, a very serious student, or more specifically of the struggle of humanity against the monotonic mind of the elite that normalizes the indifference of rulers to the plight of the disempowered and the debasement of civil liberties. It is best to recall Doctor Lohia's own words in this regard.
The concept of civil liberties is an outcome of the struggle that the citizen has eternally waged against his own state. Throughout history, the state and its laws have given rise to manifold types of abuses. Wrath of the state fell down on the citizens who tried to be critical. He suffered long and solitary confinements, quite often death, and his most precious possessions were snatched away from him. He therefore stood in need of basis of safety from where he could launch attacks on the abuses and evils of his times. If a resistance of civil liberties prevails, resistance to oppression is not attended with frightful consequences. This is what he said, unquote. In such a historical conception that animated the thoughts and actions of Doctor Lohia, his was a nationalism that was based on an appreciation of the specificity of India's conditions, the particular needs, and the particular problems. Nevertheless, his was an open mind that could arrive at a deducible inferences from broad swath of human experiences as a mode of guidance for immediate action, with a deliberately constructed appreciation of epistemic uncertainties and the fostering of monotonic mindsets by the big state to be experimental facts that forever made him alive to the possibility of oppression. Hence for him, liberties were never about mere textual promises, but about an actual existential necessity for the individuals, the groups, and the nation itself. For him, liberties were the essential foundations on which social stability and a constructive and progressive democracy could be constructed. I would dare say that Doctor Lohia's thought and life are early precursors to the kind of deliberative and capability-enhancing democracy that Doctor Amartya Sen has been espousing for the past three decades. It pays again to quote Doctor Lohia in extenso. Liberties comparatively smoothen society's march towards progress. Society is being eternally pulled between reaction and progress. In this pull, the state has more often been controlled by forces of stagnation.
And lest the state should turn into a terrible obstruction to progress and continually block by its repression, its supreme authority over the citizens stands in need of description and curtailment. In this manner, orderly social progress becomes possible and society is not continually faced with the choice between tyranny and revolution. These are not my words, I am quoting Doctor Lohia. The concept of liberties is thus essentially a liberal concept which acts as a shock absorber of the cruel impact between state tyranny and mass revolts. Given Doctor Lohia's justifiable fear of the monotonic mind and its social ordering, whether of the Marxist kind or of the capitalist kind, his greatest worry was about sustaining the feasibility of arguing for change without resort to violence. In this regard, Doctor Lohia's thought and life, and more particularly his conception of the virtuous life, epitomizes what Paulo Freire, the eminent educationist from Brazil, has articulated as the search for a humanized condition. In every struggle for freedom from oppression, the quest for equality could and often does degenerate into an equal opportunity for the oppressed to oppress the oppressor in his or her turn. The dehumanized condition of oppression thereby gets perpetuated. While violent agitations may be indicia of a social dialogue that has gone horribly wrong, one needs to appreciate two facts. One, people normally do not take to violence if the society and the state had allowed the expression of dissent within the framework of diligently guarded civil liberties, which act as the safety valves. Second, the expression of violence cannot be met with unlawful and unconstrained violence of the state, for that will surely breed more resistance and violence. Doctor Lohia was actually alive to this, and in his book, The Struggle for Civil Liberties, he cites Senator Borah. I quote, "Repression is not only the enemy of free government, but it is the breeder of revolution."
It is the enemy of progress and human happiness. And above all, it is neither a test of error nor of truth, unquote. Over the past few decades, we have seen a systematic demolition of the legitimacy and validity of liberties in many countries. We, I would submit, in this country are no exception to this rule. Even as neoliberal economic thought took its evil roots again as Washington Consensus and as necessary structural reforms in India, it systematically built a monotonic mind, ideology and culture, a knee-jerk nationalism that condemns any expression of dissent as anti-national and anti-development has been systematically built into our political discourse. Every expression of dissent has at some point or other, or more often than not, being portrayed in our popular culture and elite discourse as potential threat to a development that is conceived as a billion dollar homes for the one or two and shining towers of glass for the few, and even as hundreds of millions are dispossessed of their lands and livelihoods, of their water and clean air, of their social roots, and the informal sector swells with hundreds of millions of displaced, dispossessed, and dehumanized humanity. And when that humanity expresses its dissent, because the political process no longer properly encompasses its demand, the elite culture, in reaction, immediately asks for restoration of law and order or public order by use of extreme state repression, so that they can go back to their ever thinner T Vs. Of course, your chancellor doesn't watch it. A culture of glitz and fads that define lifestyles. To all this, we have added the vilest discourse possible that demonizes, demo, demonizes in the name of religion, in the name of God, and in the name of construction of monotonic spiritual order. All to be relentlessly pushed forward by subversion of constitutional structures and small armies of hate filled with youngsters.
Doctor Lohia recognized the need for assiduous protection of liberties because they, in his own words again, lay bare political and social abuses, I quote, which are the fountainhead of all suppression. An inquiry into a case of violation of civil liberties is simultaneously an inquiry into the particular abuse against which the individual had fought and for which the wrath of the state and other interests had descended upon him. The special front of civil liberties maintains the backbone of the people. The spirit of opposition against injustice is kept intact. The individual gets strength from the knowledge that his resistance to police or executive oppression will awaken common interest. Again, such a common interest serves to convulse the conscience of the people against encroachment of their liberties. The people are taught to be vigilant so that they clear the road to progress, unquote. Why Doctor Lohia was talking about individual resistance against oppression? Doctor Lohia believed that in the modern world, organization has become so embarrassing and powerful that the individual is completely subservient to it. I quote him, no matter where the origins of modern civilization lay, it is today the civilization of the collective where the individual is only a number in the mass and his effectiveness exists in so far as he is a part of the mass. Individual is often an isolated item surrounded by a hostile world, and when a suitable organization is lacking, he is reduced to the status of the rats. Individuals unsupported by organization and weapons are negligible in the context of modern civilization. Look at, look at the man and his vision, the way he was thinking, almost about hundred years ahead of him. He observed, when Hitler came to power in Germany, It was easy enough to know, no, notice how those brave and valiant and thinking Europeans belonging to the socialist and communist parties had lost all their manhood. Although, he said, I quote, I regret to have to say this word, they behaved more or less like rats, scurrying to go to and fro for shelter from Hitler, unquote. Lohia believed in civil disobedience, and a course of action suggested by Mahatma Gandhi comes to be singularly effective. The weapon of satyagraha, civil obedience, civil disobedience, is always available to individuals in their hands when injustice and oppression go beyond bearable bounds. He believed that satyagraha as a weapon will prevail as long as injustice and oppression prevail, and it should prevail, because if it does not, the gun or the bullet will. Lohia rejected the theory propounded by some eminent and great thinkers of this country. No doubt they were also great thinkers. They thought that satyagraha as a weapon is not permissible in a state of freedom, and it was permissible only it dies out. Learn this lesson all the world over, that the individual as well as the mass have had placed in their hands this unique weapon of civil disobedience to defeat their tyrants. We may be ushering a new civilization. Ladies and gentlemen, ultimately what we allow to come true depends on how we make our collective choices and what values and aspirations inform them. The first of that value would be, would have to be a commitment to an essential belief in innate human dignity of every human being. Constitutions, much less socio-political orders, do not survive in an environment of apathy. Ultimately, the greatest lesson from Doctor Lohia's life may be this, that he spent more years in prison in an independent India, notwithstanding his many long decades of struggles against the colonial yoke. It tells us this: freedom, assertion of human dignity, and the creation of conditions for the protection of some minimal content as part of that human dignity are not one-shot games, but matters of continuous struggles, struggles at the political level, at the social level, and above all, at the level of values. I conclude this lecture with what Shaheed Bhagat Singh said. I quote him, "You go and oppose the prevailing faith. You go and criticize a hero, a great man, who is generally believed to be above criticism because he is thought to be infallible. The strength of your argument shall force the multitude to decry you as vainglorious." This is due to the mental stagnation. Criticism and independent thinking are the two indispensable qualities of a revolutionary. Look what this man is saying in his twenties. When he was in twenties, he was saying this in twenties. Because Mahatma Ji is great, therefore none should criticize him. Because he has risen above, therefore everything he says, maybe in the field of politics or religion, economics, ethics, is right. Whether you are convinced or not, you must say, yes, that is true. This mentality does not lead towards progress. It is rather too obviously reactionary, unquote. Ladies and gentlemen, if Shaheed Bhagat Singh could say this about Mahatma Ji, what to speak about the lesser mortals? In the hope that we learn the right lessons again and again from the lives and thoughts of great men and women like Doctor Ram Manohar Lohia. Thank you, ladies and gentlemen, for your forbearance. Jai Hind.
Thank you. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, this indeed is Shri B. Sudarshan Reddy. Please once again give him a huge round of applause. It was truly an honor listening to you, sir. Thank you.
Before I venture to request Professor Rajkumar Jain for his for the presidential address of the day.
मेरे से पूर्व तीन विद्वान, I am sorry I am sorry मेरे से पूर्व तीन विद्वान वक्ताओं ने doctor Ram Manohar Lohia के political thought, उनके action, policy और programme के बारे में विस्तार से आपके सामने चर्चा की है। मैं कुछ झलकियां doctor Lohia के निजी जीवन की आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा। Doctor Lohia ने एक बार कहा था, किसी भी विचार, thought, नेता, नीति, उसकी असली परीक्षा उस इंसान के गुजर जाने के सौ वर्ष बाद ही की जा सकती है। वक्ती तौर पर बहुत से लोगों का यशोगान होता है, बहुत सारी किताबें, thesis, थ्योरियां आती हैं, मगर काल के समय के साथ साथ उसका कहीं पता नहीं लगता। आज Lohia को एक सौ सात साल की उम्र आज Lohia की होती। उन्नीस सौ दस, तेईस मार्च उन्नीस सौ दस को Akbarpur में पैदा हुआ Lohia, आज उनके संबंध में एक सौ सात साल के बाद Lohia पर आज यहां उनका memorial lecture है। Hindustan में जितने पढ़ने लिखने वाले लोग हैं, Hindustan के अंदर जितने राजनीतिक विमर्श हैं, जितनी पत्र पत्रिकाएं, अखबार हैं, television है, radio है, अगर कहीं भी आप सैद्धांतिक, राजनैतिक, वैचारिक बहस देखेंगे तो कहीं ना कहीं Lohia का जिक्र उसमें आना अवश्यंभावी है। अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद <clears throat> doctor Lohia को England भेजा गया आगे की पढ़ाई P H D करने के लिए। Lohia ने England में पढ़ने से मना कर दिया। Lohia ने कहा, मेरे देश को गुलाम बनाया है अंग्रेजों ने, मैं ये औपनिवेशिक शिक्षा नहीं लूंगा। Lohia Berlin Germany चले गए। Germany के होमवेट विश्वविद्यालय में, जैसा कि आपके chancellor साहब ने कहा, वहां से P H D की degree ली। मगर वहां का भी नजारा देखिए। Lohia जब अपने professor से जाके department में मिले तो उनके professor ने कहा, आप यहां नहीं पढ़ पाएंगे क्योंकि हमारी शिक्षा का माध्यम हमारे यहां केवल German भाषा में ही पढ़ाई हो सकती है। Doctor Lohia ने कहा, sir मैं आप ही का student बनूंगा, पढ़ूंगा तो यहीं, छह महीने बाद मैं German भाषा सीख कर आऊंगा। अथक परिश्रम करके doctor Lohia तीन महीने बाद दोबारा अपने professor के पास faculty के अंदर पहुंचे। Frequent German भाषा में जब doctor Lohia ने अपने professor से बात की, उनके professor दंग हो गए। Doctor Lohia ने अपना P H D German की होमबर्ट university से पूरा किया। पूरा करके doctor Lohia वापस Hindustan आए। घर पे जाने के लिए पैसा नहीं था। Madras के Hindu अखबार पर पहुंचकर doctor Lohia उसके editor के कमरे में चले गए और यह कहा, मैं एक article आपके लिए लिखना चाहता हूं ताकि मुझे इतना पैसा मिल जाए कि मैं यहां से Calcutta से सीधा up Calcutta अपने घर चला जाऊं। Editor ने पहले उनकी शक्ल देखी, फिर कागज दे दिया। India foreign relations पे doctor Lohia ने एक लेख लिखा। Editor ने कहा, बैठ जाओ बैठ जाओ, अब तुम जा नहीं पाओगे, तुम्हें यहीं अखबार के लिए काम करना है। Doctor Lohia ने कहा, मुझे Mahatma ji के पास जाना है। Lohia वहां से चले, जाके सीधा उनके पिताजी Hiralal Lohia, वो भी एक गांधीवादी थे, उनके पास पहुंचे तो उन्होंने कहा कि पता लगा कि वो धारणा के सत्याग्रह में पैदल Gandhi ji के मार्च में निकल गए हैं। Lohia स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े।
आप जानते हैं उन्नीस सौ छत्तीस में Jawaharlal Nehru Indian National Congress के अध्यक्ष बन गए। Jawaharlal Nehru Lohia के व्यक्तित्व से परिचित थे। उन्होंने उनको ही Allahabad में बुला भेजा और Congress के foreign विभाग का सचिव बनाकर आनंद भवन में रख लिया। Lohia की प्रतिभा की एक झलक doctor Lohia को जो खत Jawaharlal Nehru ने लिखा था तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को, प्रिय Ram Manohar, America का Institute of Pacific Relations Bharat और सुदूर पूर्व व Pacific क्षेत्र के अन्य देशों के साथ Bharat के आर्थिक संबंधों पर एक अध्ययन निकालना चाहता है। मुझसे कहा गया है कि मैं श्रेष्ठतम कोटि के विद्वान को चुनूं। ये Jawaharlal Nehru लिख रहे हैं doctor Lohia को। इस कार्य के लिए वे तीन सौ पचास dollar देने को तैयार हैं। उन्नीस सौ चालीस के अंदर Jawaharlal ji खत लिख रहे हैं, मुझे ऐसा लगा कि तुम इस कार्य को अपने हाथ में ले सकोगे और समय दे सको तो बखूबी कर सकते हो। Doctor Lohia को उन्नीस सौ चालीस में Jawaharlal Nehru ये खत लिखते हैं। सात जून उन्नीस सौ चालीस को Lohia विश्व युद्ध छिड़ने के बाद एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को Lohia स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। सात जून उन्नीस सौ चालीस को Lohia को युद्ध विरोधी भाषण देने में गिरफ्तार कर लिया गया और दो साल की सख्त कैद देकर उनको Hindustan की jail के अंदर बंद कर दिया। Lohia आजादी की जंग में लगे थे। फिर उसके बाद उन्नीस सौ बयालीस के अंदर Mahatma Gandhi का करो और मरो का नारे का, अंग्रेजों Bharat छोड़ो, Bombay के Gwalior tank मैदान में Gandhi ji ने हुंकार भरी, अंग्रेजों Bharat छोड़ो। सारे राष्ट्रीय नेता, सब इतिहास के विद्यार्थी जानते हैं, Jawaharlal, Mahatma Gandhi, Sardar Patel सब पकड़े गए। अब देश के इस आजादी के आंदोलन को चलाने की जिम्मेदारी उन युवा Samajwadi नेताओं पर थी जो उस समय तक गिरफ्तार नहीं हुए। Jayaprakash Narayan, doctor Ram Manohar Lohia, Achyut Patwardhan, Aruna Asaf Ali, Minoo Masani, Ashok Mehta, ये सब नौजवान लोग underground movement आजादी की जंग में चलाने लगे। Lohia ने एक भूमिगत आंदोलन जो चलाया उसमें radio को स्थापित किया, छोटी छोटी बुलेटिनें उन्होंने निकाली, अखबार निकाले और आजादी की जंग में Lohia underground होकर अपने उस काम के अंदर लगे गए।
बीस मई उन्नीस सौ चौवालीस को Bombay से फिर अंग्रेज police ने Lohia को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार कर कर Lahore किला jail में ले जाकर Lohia को बंद कर दिया। इतिहास के विद्यार्थी जानेंगे, हमारे ऐतिहासिक दस्तावेजों में सारा जिक्र है। Lohia को Lahore के किले में अमानुष यातनाएं दी गई, बर्फ की सिल्लियों पे लिटाया गया। रात रात भर वहां के पहरेदार उनको सोने नहीं देते थे। Gandhi ji को ये पता लगा, Gandhi ji विचलित हो गए। Gandhi ji ने उस समय कहा, अगस्त उन्नीस सौ चालीस के हरिजन में Gandhi ji ने लिखा, doctor Lohia व Congress वालों की सजाएं Hindustan को बांधने वाली जंजीरों पर हथौड़े का प्रहार है। बीस मई चवालीस को Lohia गिरफ्तार हुए थे और मई उन्नीस सौ छियालीस में फिर वो रिहा हुए। साढ़े तीन साल की jail यातनाओं में doctor Lohia का स्वास्थ्य बिगड़ चुका था। उनके एक मित्र गोवावासी doctor मेनेजिस ने उनको Goa बुलाया कि कुछ स्वास्थ्य लाभ के लिए। Doctor Lohia Goa चले गए। Goa में जाके पता लगा पुर्तगाली शासन, jar के शासन का जुल्म Goa वासियों पर जारी था। Doctor Lohia ने Goa में जाकर स्वास्थ्य लाभ की बजाय Goa की आजादी के लिए जंग की पहल कर दी। दो बार doctor Lohia को वहां पर फिर उनकी गिरफ्तारी Portuguese के द्वारा doctor उनकी गिरफ्तारी वहां पर हुई। जिस जिक्र का जिस बात का जिक्र हमारे chancellor Ramashankar Singh ji ने कहा, उसमें भी doctor Lohia का एक सिद्धांत था मंत्रिमंडल का। देश को आजादी मिली, Jawaharlal Nehru पहले प्रधानमंत्री बने। उन्होंने अपने काबीने के लिए Jayaprakash Narayan और doctor Lohia को बुलाया। फिर सिद्धांत के कारण doctor Lohia केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए। उसके पीछे भी दो कारण थे। एक तो doctor Lohia की शर्त ही मानना था कि जो party का अध्यक्ष होगा वो देश का प्रधानमंत्री नहीं होना चाहिए, और जो देश का प्रधानमंत्री है वो party का अध्यक्ष नहीं होना चाहिए। Jawaharlal ji दोनों थे। और दूसरी बात, Samajwadi नेताओं ने एक बात और तय की कि लोकतांत्रिक पद्धति में, संसदीय पद्धति में अगर सत्ता पक्ष जितना सशक्त होगा, विपक्ष को भी इतनी मजबूती चाहिए। मंत्रिमंडल के पद को छोड़कर Doctor Lohia, Jayaprakash Narayan, इन लोगों ने Congress party छोड़कर उसके बाद socialist party की स्थापना कर कर Hindustan में जन सवालों का बिगुल बजा दिया। विदेशी हुकूमत ने Lohia को ग्यारह बार गिरफ्तार किया और Hindustan की आजाद Hindustan में तेरह बार Lohia वहां पर गिरफ्तार हुए। आज हमारे विद्वान वक्ताओं ने जिक्र किया, आज के समय दो हज़ार सत्रह में एक भी ऐसा राष्ट्रीय विमर्श नहीं है जिसकी चर्चा Lohia ने साठ और दशक सत्तर के दशक में ना की हो, साठ और पचास के दशक में ना की हो। आज स्वच्छता अभियान की बात है। Doctor Lohia ने उन्नीस सौ पचास में कहा था नदियां साफ करो। आज पर्यावरण का विषय हमारे सामने आता है। Doctor Lohia ने कहा Himalaya बचाओ। एक चीज का जिक्र जो मेरे दूसरे विद्वान वक्ताओं ने भी किया, आज बंद पाखाना, पाखाना बंद का भी अभियान चल रहा है। Doctor Lohia ने उन्नीस सौ बावन के अंदर कहा था Hindustan की तहजीब तमद्दुन के लिए Hindustan की महिलाएं जो खुले में शौच जाती हैं उस समय, तो doctor Lohia ने कहा बंद और साफ पाखाने, साफ पीने का पानी और धुएं की chimney वाले चूल्हे, जो ग्रामीण औरतें खाना बनाती जिनकी आंख फूट जाती है धुएं के कारण, चूल्हे ऐसे जिसमें चिमनियां लगी हो वो होने चाहिए, वो रखा था। आज आरक्षण की, पिछड़ों की बात, बावन के manifesto में doctor Lohia ने कहा, doctor Lohia ने बांधी गांठ, पिछड़े पावे सौ में साठ। बाकी सारे विमर्श का जिक्र हमारे विद्वान वक्ताओं ने आपके सामने किया था। Doctor Lohia की इतिहास दृष्टि कितनी गहरे रूप से Hindustan की जड़ों से गुजरी जुड़ी हुई थी। Hindustan के इतिहासकारों में, मैं इतिहास का विद्यार्थी रहा हूं, Hindustan के इतिहास की परीक्षा Hindu और मुसलमान के आधार पर की है कि विदेशी जो Babar Ghazni गोरी Babar हैं वो मुसलमान यहां के यहां के आक्रमणकारी हैं। Doctor Lohia ने इतिहास की व्याख्या Hindu मुसलमान के रूप में नहीं, देसी और परदेशी के रूप में कही। Doctor Lohia ने कहा हर मुसलमान ये ध्यान रखे Ghazni गोरी Babar विदेशी हमलावर थे, और हर Hindu ये याद रखे कि Razia, Sher Shah, रहीम ये हमारे पुरखे थे। लड़ाई इतिहास में देसी और विदेशी की हुई है, Hindu और मुस्लिम की लड़ाई वहां पर नहीं हुई। Doctor Lohia का निजी जीवन Doctor Lohia दौरे पे रहते थे, कार्यकर्ताओं के बीच में पूरे देश भर का भ्रमण करते थे। गर्मी में अपनी dhoti kurta पहने हुए, jacket पहने हुए doctor Lohia भ्रमण कर रहे हैं। जिस station पे सर्दी पड़ने लगी, दौरा करते करते गर्मी का समय खत्म हुआ, सर्दी हुई, तो कार्यकर्ताओं ने जाकर उनके लिए सदरी, coat, muffler, टोपा उनको जाके पहना दिया। और दौरे के समय जब गर्मी शुरू हो गई तो doctor Lohia ने अपने कपड़े, वो गर्म कपड़े उतार कर रख दिए। उन कपड़ों को पाने के लिए कार्यकर्ताओं में छीना झपटी होने लगती थी। उनको लगता था ये हमारी धाती है, ये doctor Lohia के पहने हुए कपड़े। उनका कोई घर नहीं था, दर नहीं था, बीवी नहीं, बच्चे नहीं, एकमात्र पिता थे उनके Hiralal Lohia. Lohia jail में थे, Agra jail में। पुत्र वियोग में उनके पिता की मृत्यु हो गई। अंग्रेज सरकार ने payroll दिया doctor Lohia को। Doctor Lohia ने payroll पर जाने से मना कर दिया। Doctor Lohia का निजी जीवन इस देश के आम लोगों के लिए, साधारण लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए, बेसहारा बेजुबान लोगों के लिए लगा। और अंत भी देखिए उनका, बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को उनका देहांत हुआ, सत्तावन साल की उम्र में केवल। Doctor Lohia की क्रिया कहां हुई? Delhi के अंदर बनी हुई बिजली की चिता, electric cremation, जिसमें लावारिश लाशें फूकती थी। बड़े आदमी की बात छोड़िए, जो Delhi की सड़कों पर लावारिश भिखारी मर जाते हैं, उनको फूंकने के लिए जो Delhi का बिजली घर का चित बना था, जहां कोई क्रियाक्रम की जरूरत नहीं, कोई बेटे का sir में डंडा फोड़ने की जरूरत नहीं है, वहां पर एक बैठा हुआ आदमी रिक्शे पे लाद कर अट्ठारह रुपए लेकर लाश को, सड़क पे पड़ी हुई लाश को लेकर जाके उसकी बिजली घर की चिता में डालकर वहां पे समाप्त कर दिया जाता था। Doctor Lohia की अंतिम क्रिया उन्हीं जहां पर लावारिश लोग फूकते थे, उन्हीं के बीच में वहां जाकर उनकी क्रिया Delhi के बिजली के चिता घर में हुई। ऐसे थे doctor Lohia. धन्यवाद।
Thank you, sir. Thank you. This was indeed extremely heartrending.
There is a recorded audio, and it's originally in the and the words are originally spoken by Doctor Lohia himself. I would request my friend to kindly play it so that all of us can hear it today.
नमस्कार। ये एक अच्छा मौका है, हम लोग जितने भी लोग यहाँ पे हैं नई पीढ़ी के लोग हैं और बहुत कम लोग जो doctor Lohia की असली आवाज़ से वाकिफ होंगे। तो doctor Lohia कैसा बोलते थे और उनका व्यक्तित्व कैसा था, उनकी वाणी कैसी थी, एक प्रयास मैं कर रहा हूँ। एक उनका एक video है, उनकी आवाज़ है, कोशिश audio audio.
और राष्ट्रीय गैर बराबरी के तो कोई बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है, हर मौके पर आ ही जाता है। एक तरफ आठ आने रोज के हैं खेत मजदूर के, और दूसरी तरफ पांच हजार छह हजार रुपए हैं एक दिन के Shri Birla. वैसे खानदान के तो एक lakh के करीब होंगे या शायद और ज्यादा हो, क्योंकि मैं बहुत हिचक करके कहता हूँ, कम बता करके कहता हूँ, लोग जबान पकड़ लिया करते। हो सकता है कि दो lakh, चार lakh, पांच lakh हो, दस lakh, कुछ पता नहीं चल पाता आजकल की दुनिया में। आखिर को ये इतना जबरदस्त दान दे देते हैं, अभी कह दिया कि हम तुमको technology, क्या वो machine machine और engineering का college खोल देंगे, चलो दो crore के खर्चे से, कहीं चार crore के खर्चे से, तो कहीं से तो आता है ना ये पैसा। तो अगर उनके घर में बीस आदमी हैं तो मान लो एक आदमी के ऊपर पांच हजार रुपया हो। उसी तरह से मैंने जो हिसाब लगाया, प्रधानमंत्री साहब के ऊपर एक दिन का पच्चीस से तीस हजार रुपए का खर्चा होता है, चाहे उनकी आमदनी ना हो लेकिन खर्चा कर लेते हैं। और आज के युग में और समाज में एक बड़ी अच्छी बात यह हो गई है कि राजनीति में लगे हुए लोगों को आमदनी करने की जरूरत नहीं रहती, राज के ऊपर इतना कब्जा रहता है कि वो खर्चा कर सकते हैं। तो कुछ लोग आमदनी करके खर्चा करते हैं, कुछ बिना आमदनी के खर्चा कर देते हैं, लेकिन अंततोगत्वा हालत तो दोनों की एक सी होती है। पांच हजार हुआ, पच्चीस हजार हुआ। अच्छा, आठ आना एक तरफ खेत मजदूर का एक दिन का, और दूसरी तरफ पच्चीस हजार रुपया। ये है Hindustan के गैर बराबरी के झूले के दो पेड़।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी जी।
Thank you. May I now request Honorable Chancellor, I T M University, to kindly come for the vote of thanks.
चिंता नहीं करो, जो vote of thanks करता है उसको कम बोलना चाहिए, लेकिन मैं कोई चीज़ मानता मानता नहीं हूँ, अपने ढंग से चलता हूँ। ये आपको डराने के लिए कह रहा हूँ मैं। I am really very thankful, grateful and obliged, because after a long, long time I have heard a very articulated, thoughtful and full of wisdom, words full of wisdom from Justice Reddy. And he gave certain clues for everyone and me also to think over. For example, this was new to me, how to interpret in terms of monotony. That, that was new idea to me, that how Lohia broke monotony, monotony of discourse. So breaking the monotony of discourse is a very brilliant words from coming from Justice Reddy. You know, nowadays what happens, everybody is so monotonous. What we hear on T V and read on newspapers, we just try to vomit that. It's a vom-, it's kind of a monotony. We are hearing something, listening something, we are vomiting it out. We are believing what we are asked to believe in. It's monotony. Because we are not deviating from the monotony. We are following the monotony. So this, thank you, sir. I am very grateful for this. And I'm so obliged to Doctor Jain, Professor Jain. He was very close to Lohia in the sense that he even lived in prison with Lohia. So there are people, and not only Lohia, later on in emergency, you lived with Advani ji also. Eh? When Advani ji was in prison, he was with Advani ji also in prison. And thanks to him that I just saved myself a bit. When police came to fetch me, I already had the news that emergency has been imposed. So two or three of us ran away and we started what Lohia did in nineteen forty-two. We established a, an underground station and started printing bulletins against emergency, and at least three or four printing presses were seized by police later, but I kept on changing the press. And when all presses which were acquainted to me, they were seized, I started and we started, two or three of us started screen printing. And one of the posters that I printed during emergency became very, very popular. What happened, there was nothing with us. Sir, हमारे पास कुछ नहीं था उस दिन। तो मैंने कहा अच्छा मैं कुछ idea बनाता हूँ।
तो जहां हम रह रहे थे, छुप रहे थे, खारी बावली की गलियों के भीतर की गलियों के छज्जे कूचे उस जा करके वहां police कभी नहीं पहुंच सकती, क्योंकि वो कहाँ निकलता है वो police को भी नहीं मालूम है। पता चला हम लोग खारी बावली में घुसे और निकले Jama Masjid में। इस तरह की हैं गलियां पुरानी Delhi की। तो वहां मैं और एक पुराने जो mayor थे, बाद में mayor बन गए, Shanti Desai, तो मैंने कहा मैं कुछ करता हूँ आप। तो मैं गया और खारी, तो हमने भेष वेश बदला हुआ था, पहचान में नहीं आते थे। तो मैं गया बाजार में, तो Indira Gandhi के poster बिक रहे थे। उस समय हल्ला था Indira Gandhi का, जैसा आज जनाब अली का है, तो बहुत हल्ला था। तो सब जगह वहाँ poster बिकते रहते थे सड़कों पर। तो मैंने उससे बात की, भैया हम एक साथ ले लेंगे हजार पाँच सौ poster. तो सस्ते में मिल गए, तो उठा लाया उठा लाया और अपनी screen printing तो बहुत आसान होती है, आप लोग पता नहीं जानते हो कि नहीं जानते हो। एक screen होता है, उस पर आप अपना कुछ लिख दीजिए और ऊपर से brush चला दीजिए, वो नीचे छप जाता, बहुत आसान होता है। तो मैंने उस पर jail की सलाखों की वो बनाई और नीचे लिख दिया तानाशाह की आखिरी जगह है, jail के भीतर Indira Gandhi. वो poster फिर बहुत दुनिया भर में दुनिया भर में गया। तो वो poster हमने रातों रात बनाया और पूरे Hindustan में उसको जगह जगह अलग अलग तरीकों से, सारी बातें आज थोड़ी बता दूंगा, है? कैसे पहुंचाया वगैरह वगैरह, तो छोड़िए। तो मतलब ऐसे लोग कभी कभी कम मिलते हैं। मुझे मालूम है कि आप बहुत उत्सुक और जिज्ञासु बेशक ना हो, और इसलिए आप अपने बच्चों को, अपनी पीढ़ी को कोई बहुत अच्छा समाज छोड़ के जाने वाले नहीं हैं। आप में से जो शादीशुदा और बच्चे जिनके हो गए हैं और जिनकी लड़कियां हैं ख़ास तौर पे, वो रात को बहुत चिंतित रहते हैं, मुझे मालूम है। क्या अब मूर्ख कह दूंगा तो चिढ़ जाओगे, मूर्ख नहीं हो, निष्क्रिय हो और देश की चिंता नहीं कर रहे हो, समाज की। इसलिए अपने बच्चों की चिंता करनी पड़ रही है। अगर देश और समाज की चिंता करते होते तो बच्चियां हमारी आज स्वतंत्र घूम रही होती। जैसे कि कभी कभी मुझे दिख जाता है, मैं जब Gujarat में जाता हूँ Navratri के दिनों में, रात के ढाई बजे तक बढ़िया क्या वो चोली बोल क्या बोलते हैं, lehenga choli पहने लड़कियां अपनी moped पर घूम रही हैं, कोई रोकता नहीं, कोई टोकता नहीं, कुछ बोलता नहीं, मस्त है, खुश हैं। वो जो खुश समाज है, इस ये बैठे ठाले नहीं बना है दुनिया में कहीं भी।
ये बलिदान से बनता है। और जिनको अपने बच्चों की चिंता होती है वो बलिदान देते हैं, और जिनको चिंता नहीं होती है उनके बच्चे खराब समाज में बेबस रहते हैं। इसलिए ये मत समझा करिए, पूरे Europe में जहाँ खुशी है उन्होंने बलिदान दिया अपनी आज़ादी के लिए, यहाँ तो शुक्र मनाएं कि Gandhi बाबा ऐसे आ गए और Gandhi बाबा ने वो एक हथियार नया ढूंढ लिया दुनिया में, जिसकी वजह से कोई खास बलिदान नहीं देना पड़ा। हुआ, छोटा मोटा हुआ, लेकिन देखो ना इतने बड़े देश में कितना बलिदान हुआ। अगर आप इसकी तुलना और देशों से करेंगे ना तो कहेंगे कि यहाँ कुछ नहीं हुआ। उसकी मेहरबानी है बूढ़े बाबा की, Gandhi बाबा की, कि आज़ादी हमें कुछ जल्दी कुछ आसान मिल गई। इसलिए आपको लगता है ये आज़ादी किसी कीमत की नहीं है। जिस दिन आज़ादी नहीं रहेगी ना, जिस दिन आपके सिर पे कोई police वाला, कोई military वाला, कोई तानाशाह बन के जब बैठेगा, फिर आपको दो तीन पीढ़ियों तक लड़ना पड़ेगा। वैसे ही जैसे दुनिया भर में लड़ाई हुई है आज़ादी के लिए। इसलिए कभी कभी अपनी खाल से निकल के, अपनी skin से निकल के बाहर भी सोचा करें सब लोग, और ये ज़रूरी है। और इसीलिए जो आज आपने दो तीन बातें कही वो ज़बरदस्त थी, जिसको Jayant जी को बताना था और मैं खड़ा हो गया हूँ तो दो तीन minute तो और लूँगा ही, कि ये जो decent है, असहमति, इसका अधिकार हमेशा बना रहना चाहिए। ये तो शुक्र मनाइए कि इतना पिलपिला रद्दी विपक्ष है, दो कौड़ी का नहीं है, इतना बड़ा, इतनी बड़ी party है और इनके leader कुछ नहीं करते हैं। Sir आप मुझे भेज दीजिए Lok Sabha में या Rajya Sabha में, अगर मैं दस दिन में ठिकाने न कर दूं सबको, और मैं कर चुका हूं विधानसभा में, ऐसा नहीं कि नहीं किया, अकेले ही करता रहता था। क्यों? बस असहमति के की बा, अपनी अपनी बात को कहते रहना चाहिए। आज बुरा लग सकता है, कईयों को बुरा लगता है, हमारे Mathur साहब को बुरा लग जाएगा, ये क्या बातें करते रहते हैं हमारे नेता के खिलाफ, लेकिन ऐसा नहीं है। आप कोई भी हो, हमें नेता से कोई लेना देना नहीं, हमें party से लेना देना नहीं, हम इस Bharat के प्रति चिंतित हैं बस। और चिंताजनक बातें हो रही हैं क्योंकि विपक्ष नहीं है, और media जो है ना, ये media, T V और अखबार, इससे ज्यादा बिकाऊ भांड और चमर झुलाने वाला media अब तक पैदा नहीं हुआ है। और इसके साथ साथ इसके साथ साथ झूठा भी है और बिकाऊ भी है। तो दो media के लोग बैठे तो मैं आप पे थोड़ी point out कर रहा हूं, आपके मालिकों पे कर रहा हूं, जो बहुत बड़ा पैसा लेकर के एक तरफा चीज दिखाते रहते हैं।
Space दे रहे हैं। <laughs> तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और सबसे ज़्यादा धन्यवाद doctor Sudarshan justice साहब का। आज मुझे ये इस बात का इल्हाम हुआ फिर से कि क्यों सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को या न्यायाधीशों को विद्वान कहा जाता है। तो आपका सबका धन्यवाद। और क्या बज गया, साढ़े पाँच हो गया कि नहीं? तो ये सब बिलबिला रहे हैं इस समय। Thank you everybody.
Thank you, sir. May we all rise for the national anthem.
Jana Gana मन अधिनायक जय हे Bharat भाग्य विधाता। Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga. Vindhya Himachal Yamuna Ganga उच्छल जलधि तरंग। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। गाहे तव जय गाथा। Jana Gana मंगलदायक जय हे Bharat भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
Thank you, ladies and gentlemen. Please take your seats. Thank you. Sir, sir, and allow, uh, easy exit for the dignitaries. All right. Thank you. Thank you, one and all.